अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे स्वादिष्ट दस्तरखान में। आज हम बनाने जा रहे हैं ग्रीन मटर कबाब। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ग्रीन मटर कबाब के लिए हम सारे मसाले तैयार कर लेंगे। सबसे पहले एक अदरक का टुकड़ा लेना है, 10 से 12 लहसुन, तीन मीडियम साइज़ के प्याज लेना है। ये 300 ग्राम हरे मटर है। थोड़ी सी कोथमीर, एक चम्मच कुटी हुई धनिया और एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्ची, एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच ज़ीरा पाउडर और आधा चम्मच काली मिर्ची का पाउडर, 100 ग्राम चने का आटा, आधी कटोरी अमूल फ्रेश क्रीम। हमने जो तीन प्याज लिए थे उसे हमें इस तरह से काट लेना है। अदरक को भी हमें छोटे पीसेस में काट लेना है। हमने यहाँ पर अक्खे अदरक लहसुन यूज़ किए हैं, आप चाहे तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। अब हमें मटर और सारे सूखे मसाले कांदे में डालना है। एक चम्मच हरी मिर्ची का पेस्ट भी डालना है। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालना। थोड़ी सी कोथमीर डालना है। जो हमने आधी कटोरी क्रीम लिए थे वो भी इसमें डालना है। अभी हमें इसे गैस पे रख के स्लो आंच पर भून लेना है अच्छे से। हमें इसमें पानी, तेल कुछ भी नहीं डालना है। हमें मसाले को अच्छे से चलाते हुए भून लेना है ताकि मसाला नीचे ना लगे। सॉरी, मैं हल्दी डालना भूल गई थी। आधी चम्मच हल्दी डालना है और उसे भी मसाले में अच्छी तरीके से भून लेना है। हमने वेज कबाब को सिर्फ मटर से बनाया है। आप चाहे तो इसमें गाजर या कोई और वेजिटेबल भी ऐड कर सकते हैं। इसे पाँच से दस मिनट ठंडा कर लिया था। अब हमें इसे मिक्सर में डालना है ग्राइंड करने के लिए। हमें इसे इस तरह से पीसना है, इसे ज़्यादा बारीक नहीं करना है। कबाब के मसाले में चने का आटा डाल के हमें हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेना है। अभी हमें इस मसाले को 10 से 15 मिनट ढककर छोड़ देना है। 15 मिनट हो चुके हैं। हमें गैस पे तवा रखना है और तवे में तीन चम्मच तेल डालना है। हमें इस तरह से इसका छोटा मीडियम साइज़ का बॉल बना लेना है। आप चाहे तो इससे बड़ा या इससे छोटा भी ले सकते हैं। हमें इसको अच्छे से रोल अप करना है और पानी के हाथ लेकर इसे हाथों में प्रेस करना है, कबाब के शेप में बनाना है हमें इसे।
तेल अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है। हमें गैस की फ्लेम को लो करना है और उसमें सारे कबाब को फ्राई करने डाल देना है। हमें कबाब को पलटते हुए अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है। देखिए, हमारा कबाब बनके तैयार हो चुका है। अब हमें इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये ग्रीन मटर कबाब की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफिज़।